डक्टर मोहन राव भागवत जी आदर्णिय प्रधान मंत्री जी उत्तर प्रदेश के आदर्णिय मुख्य मंत्री जी आदर्णिय राज्यपाल महोदेया देश के आज विद्यमान सभी पंथ संप्रदायों का प्रतिनी जित्व करने वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण और समाज के सब स्तरों का प्रतिनी जित्व करने वाले निमंत्रीत महानुभाव आज का आनन्द शब्दों में वरणनाती थे और उसके वरणन करने का प्रयास इसके पहले के वक्तवयों में अच्छा हो गया है ये भी बता दिया गया है और हम जानते भी है कि आज अयोध्या में रामलला के साथ भारत का स्वर लवट के आया है और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है ऐसे समय में आपके उच्छा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता हम यहाँ पर अनुभो कर रहे है पूर्ण देश में यहीं वातावरण है छोटे छोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के करोडो बंदू वहाँ पहुच ना पाए ऐसे घरगर के हमारे नागरिक सजन माता भगिनी सब भालव युव हो रहे है सब में आनंदा है सब में उत्सा है और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में पदारने के पूर्व प्रधान मंत्री जी ने कठोर वरत रखा जितना कठोर वरत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर वरता चरण उन्होंने किया मेरे पुराना उनसे परिचे है मैं जानता हूँ वो तपस्वी है ही परंतु वो अकेले तब कर रहे हम क्या करेंगे अयोज्या में रामलला आये अयोज्या से बाहर क्यों गए थे रामायन में क्यों गए थे बाहर तो अयोज्या में कलह हुआ अयोज्या उस पूरी का नाम है जिसमें कोई दवन्द्वा नहीं चोदा अवर्ष वर्वास में कहें वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलर को मिटा के वापिस आए आज राम लला वापस फिरसे आए है 500 साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रया सोशे ये सोने का दिन आज हम देख रहे, सुवर्न दिवस देख रहे उनका स्मरण प्रान प्रटिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा स्मरण किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्णम को शत्वार सहस्त्र बार कोटिबार नमन है रामलला के यहाँ इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए करमप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुखदैन्य हरन होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है परवन्तु उसमें हमारी लिए कर्तवयका आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तब किया अब हमको भेतब करना है रामराज्या आने माला है वो कैसा था दैही का दैवी का भौति का तापा रामराज नहीं कहुई बापा सब नरकरही परस्पर प्रीति चलही स्वधर्म निरत शुरुति नीती सब निर्दंभ धर्म रत पुनी नरु अरु नारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ज्यानी सब कृतद्य नहीं कपट सयानी रामराज्य के सामान्य नाजरीकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्ष की संताने है कोटी कोटी कंथ उसका जैगान करने वाले हमारे है हमको इस प्रकार के व्यवार को रखने का तब आचरन करना पड़ेगा हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी छोटे-छोटे परस्पर मत रहते है छोटे-छोटे विवाद रहते है उसको लेकर लड़ाई करने के आदा छोड़ेनी पड़ेगी आखिर है क्या ये बात बताई वो सामान्य नागरिक कैसे थे निर्दंभ प्रामानिक्ता से आचरन करने वाले केबल बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे आचरन करते थे और अंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्मरत थे याने क्या थे इस पर कठिन बाशा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य करुणा शुचिता तपस उसका आज हमारे लिए युगानुकूल आचरन क्या है तो सत्य कहता है कि सब घटों में राम है ब्रह्म सत्य है वही सर्वत्र है तो हम को ये जान कर आपस में समन्वै से चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं सब के लिए चलते हैं सब हमारे हैं इसलिए हम चल पाते हैं और इसलिए आपस में समन्वै रखकर व्यवार करना ये धर्मका पहला जो पहरे सत्य उसका अचरण है करुणा दूसरा कदम है उसका अचरण है सेवा और परोबकार सरकार की कई योजनाए गरिबों को रात दे रहे ही सब हो रहा है लेकिन हमारा भे करता है ये सब समाज बांदो हमारे अपने बंदु है तो जहां हमको दुख्ध दिखता है पिड़ा दिखती है वहां हम दोड़ जाए सिवा करे दोनों हाथों से कमाए अपने लिए न्यूनतम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दे सिवा और परोबकार के माध्यम से ये करुणा का अर्थ आज है सुचिता पर चलना है यहने पवित्रता होनी चाहिए पवित्रता के लिए सैयम चाहिए अपने को रोकना है सब अपनी इच्छा है सब अपने मत सब अपनी बाते ठीक होंगी ही ऐसा नहीं और होगी तो भी अन्यों के भी मत है अन्यों की भी इच्छाए है और इसलिए अपने आपको सह्यम में रखते है तो सारी पृत्वी सम्मानवों को जीवित रखेगी गांदी जी कहते थे Earth is enough for everyone's need but it cannot satisfy everyone's greed तो लोब नहीं करना सह्यम में रहना और अनुशासन का पालन करना अपने जीवन में अनुशासित रहना अपने कुटुम्ब में अनुशासन रहना अपने समाज में अनुशासन रहना सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक सम्वेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारना अपके सामने आज दिया गया व्यक्तिकत तपस तो हम करेंगे सामुहिक तपस क्या है संगच्छद्वम संवदद्वम संवो मनावसी जानता हम साथ चलेंगे बोलेंगे आपस में उसमें से एक सामतिका सम्वाद निकालेंगे एक कही भासा बोलेंगे वो वानी मन मचन कर्म समन्वित होगा और मिलके चलेंगे अपने जैश को विश्यू गुरू बनाएंगे ये तपस हम सब को करना है पास्सो वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देके खून पसीना बहा कर आज ये आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलबद करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतगे का है मैं यहां बैठता हूँ तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्होंने किया उसका प्रतिनी दी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनी धी के नाते मैं ये अवदान स्विकार करता हूँ और उनी को अरपन करता हूँ परंतु उनका ये वरत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस थापना विश्व में करने के लिए राम का उतार हुआ था उस धर्मस थापना को अनुकूल स्थिती अपने आचरण में अपने जेश में उत्पन्न करना ये अपना कर्तव्य बनता है राम लला आये हैं हमारे मन को आलाजीत करने के लिए उत्षा ही करने के लिए प्रेणा देने के लिए साथ साथ इस कर्तव्य की याद दिला कर उसमें कृति प्रवण करने के लिए आये है उनका आदेश सर्पे लेके हम यहां से जाए सब लोग तो यहां आ नहीं सके लेकिन वो सुन रहे हैं देख रहे है अभी इस इक्षन से इस व्रत का पालन हम करेंगे तो मंदिर निर्मान पूरे होते होते विश्वगुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी ख्षमता हम सब की है इसका मैं एक बार स्मरण देता हूँ आप सब को धन्यवाद देता हूँ और मेरे चार शब्द समाप्त करता हूँ